Hello guys, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ Crompton Arno Neo 15 लीटर के Geyser के बारे में, जैसे कि मैं लास्ट थ्री मंथ से यूज़ कर रहा हूँ। थ्री मंथ बाद में इसका क्या कंडीशन है, क्या ये प्रॉपरली वर्क कर रहा भी है कि नहीं, क्या इसके अंदर पानी गर्म होने में कितना टाइम लेता है, तो मैं मेरा रिव्यू शेयर करने वाला हूँ। तो आप भी सोचो कि अच्छा सा Geyser परचेस करने के लिए आपका बजट अराउंड फोर थाउजेंड रुपीज़ से लेकर फाइव थाउजेंड के बीच में है। तो ये मैंने अमेजोन से परचेस किया था five thousand four hundred ninety nine का। अमेजोन पे डिफरेंट डिफरेंट सेलर है, सेम एक Geyser कोई सिक्स थाउजेंड सेवन थाउजेंड का सेल कर रहा है। जो सेलर से मैंने परचेस किया उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। जब मैंने परचेस किया ऑफर भी चालू था, तो हो सके आपको भी कम प्राइस में मिल जाए। आप एक बार डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना, प्राइस अप एंड डाउन भी होते रहता है। तो जैसे कि मैं आपको इसके बॉक्स कंटेंट के बारे में बता देता हूँ। सबसे पहले तो बॉक्स के अंदर आपको एक Geyser आएगा, वारंटी कार्ड आएगा, यूजर मैनुअल आएगा और एक सेफ्टी वाला आएगा। कोई भी आपको इनलेट आउटलेट के पाइप देखने को नहीं मिलेगा और थ्री पिन कनेक्टर भी नहीं आएगा। और मैं आपको इंस्टॉलेशन का भी बता देता हूँ। जैसे कि मैंने इसे परचेस किया तो इंस्टॉलेशन मेरा थ्री हंड्रेड रुपीज़ चार्जेस था और पाइप वगैरह मैंने वो सेपरेट परचेस कर लिए थे ऑनलाइन से। तो ये डिपेंड करता है आप है ना सिटी एरिया में रह रहे हो तो तीन सौ, अढ़ाई सौ में भी दो सौ रुपये तक आपका इंस्टॉलेशन चार्जेस रहे। क्रॉम्पटन वाले की ओर से कॉल आएगा। और फॉर एग्जांपल आप गांव वाले एरिया में रहते हो जो कि सिटी से काफ़ी दूर है, तो हो सके आपको इंस्टॉलेशन कोई भी लोकल इलेक्ट्रिशियन से कराना पड़ सकता है। वो क्रॉम्पटन वाले आते हैं तो इनका चार्जेस में भी है ना फाइव हंड्रेड, सेवन हंड्रेड, जो कि ट्रैवलिंग पे डिपेंड करता है कितना दूर है, कितना किलोमीटर है, तो इतना चार्जेस भी रह सकता है। तो इंस्टॉलेशन हमारा फ्री नहीं है, इसका आपको पे करना पड़ेगा। और पाइप और जो कनेक्टर है थ्री पिन वाला वो आपको सेपरेटली परचेस करना पड़ेगा। तो ये आपको इंस्टॉलेशन का देखने को मिल जाता है। अब जैसे कि आपको 2000 वॉट का देखने को मिल जाएगा, कैपेसिटी अराउंड 15 लीटर की, और रेटिंग भी इसमें जो कि एनर्जी सेविंग की रेटिंग दी गई है 5 स्टार की, तो आपका काफ़ी एनर्जी का भी बचत होएगा, जो कि है ना आपको इतना बिल नहीं आएगा। और इसके अंदर आपको 8 बार प्रेशर भी देखने को मिल जाता है, जिससे कि आप एराइस वाले बिल्डिंग में रहते हो, ऊंची बिल्डिंग में रहते हो, तो वहाँ आपको है ना ये बहुत ही बेहतरीन तरीके से पानी को गर्म कर पाएगा। 8 बार प्रेशर का भी इसके अंदर दिया गया है। और इसके अंदर जो कि ऑटोमेटिकली कट ऑफ का फीचर भी दिया गया है। इसके पहले मेरे पास Geyser था, इसके अंदर ऑटोमेटिकली कट ऑफ नहीं था, तो मैं पास में खड़ा रहता था, पानी गर्म करता था, बाद में उसे बंद करता था। पर इसके अंदर आप जैसे पावर ऑन कर दोगे, 15 लीटर पानी ये गर्म हो रहा है, होने के बाद में फिर वो ऑटोमेटिकली कट ऑफ हो जाता है। तो थर्मल कट ऑफ का इसके अंदर दिया गया है, तो आपको बार बार बगल में खड़े रहने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अब बात करते हैं पानी गर्म होने का कितना टाइम लेता है। तो पानी गर्म टाइम के पहले मैं आपको बताया तो इसके अंदर आपको है ना एक नॉब भी देखने को मिल जाएगा, तो आप अपने हिसाब से जितना टेम्परेचर का आपको पानी चाहिए उतना आप गर्म कर सकते हो। जैसे कि आपको 40 डिग्री, 50 डिग्री, 60 या 70 डिग्री सेल्सियस तक का पानी आपको गर्म चाहिए तो इतना आप अपना सेट कर सकते हो। और ये इस पर भी डिपेंड करते हैं, जितना सेट करोगे इस हिसाब से उतना टाइम लगेगा पानी गर्म होने में। अब नॉर्मली जैसे कि मैं राजस्थान वाले एरिया में रहता हूँ तो इधर ठंडी पड़ती है, नॉर्मल ठंडी रहती है, तो इधर पानी को गर्म होने में अराउंड मेरा 10 से 15 मिनट लग जाता है। और ये डिपेंड करता है आपके एरिया पे भी।
जैसे कि ठंडी के टाइम पे हमारा नॉर्मल जो टंकी का पानी है, छत पे टंकी है, तो वो बहुत ज़्यादा ऑलरेडी फ्रीज में जैसा रहता है वैसा ठंडा हो जाता है, तो इसे गर्म करने में थोड़ा ज़्यादा टाइम लग जाता है। और आप जो कि है ना मुंबई या फिर महाराष्ट्र जैसे एरिया में रह रहे हो, वहाँ इतनी ठंडी नहीं है, वहाँ आप लगा रहे हो तो वहाँ आपका पानी में भी फाइव मिनट में भी गर्म हो जाएगा, क्योंकि टंकी में आपका पानी जो कि नॉर्मल टेम्परेचर पर रहेगा तो उसको पानी को गर्म होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। अब जैसे कि अंदर के साइड में आपको पूरा है ना एंटी रस्ट का कोटिंग देखने को मिल जाएगा, तो टैंक के अंदर कोई भी इशू वगैरह अभी तक नहीं आया है, जंग वगैरह लग जाना ऐसा कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिला है। ओवरऑल पूरी व्हाइट बॉडी है और नीचे की साइड में आपको दो एलईडी इंडिकेटर भी दिया गया है, रेड और ग्रीन। फॉर एग्जांपल आपका पानी पूरा गर्म हो जाता है तो रेड इंडिकेटर इंडिकेट करने लग जाएगा और ऑटोमेटिकली कट ऑफ भी हो जाएगा, और जब आप पावर ऑन करोगे तो ग्रीन वाला लाइट इंडिकेट करेगा। और केजी की बात करें इस टैंक के तो सेवन केजी तक का आपको देखने को मिल जाएगा ओवरऑल ये Geyser. और वारंटी की बात करें तो इसके अंदर आपको काफ़ी अच्छे लंबे टाइम की वारंटी देखने को मिल जाती है। फाइव ईयर की आपको इनर टैंक की वारंटी देखने को मिलेगी और टू ईयर की आपको ओवरऑल जो कि एलिमेंट की और प्रोडक्ट की वारंटी देखने को मिल जाती है। तो टैंक वगैरह में कोई भी रस्ट लग जाना, जंग लग जाना या फिर पानी बरोबर ना आना, तो ऐसा कोई भी प्रॉब्लम आता है तो आप वारंटी अपना जो कि क्लेम कर सकते हो। तो जब भी आप इसे परचेस करोगे तो उसके अंदर आपको वारंटी कार्ड आएगा, तो वो वारंटी कार्ड में रजिस्टर कर रहेगा तो आप रजिस्टर कर लेना। कभी कभार पहले क्या होता था, डायरेक्ट उन लोग है ना वारंटी मतलब दे देते थे, पर अभी जो कि लोग वारंटी कार्ड दे देते प्रोडक्ट के अंदर, तो जो बंदा रजिस्टर करता है उसको वो वारंटी जो कि क्लेम कर सकता है इन फ्यूचर में। तो आप भी ये चीज़ ध्यान रखिए और वारंटी कार्ड को प्रॉपरली पढ़ लीजिए। इनके वेबसाइट पे जाके रजिस्टर करना तो इस पे जाके आप रजिस्टर कर लेना। सो, इस Geyser के बारे में मैंने ऑलमोस्ट सभी चीज़ डिटेल में बता दी है। कुछ भी चीज़ मैं भूल गया रहा हूँ तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। तो आफ्टर थ्री मंथ बाद में भी एकदम प्रॉपरली वर्क कर रहा है। तो जैसे कि ये मैंने अमेज़न से परचेस किया था five thousand four hundred ninety nine का। अमेज़न पे डिफरेंट डिफरेंट सेलर है, सेम है Geyser, कोई सिक्स थाउजेंड नाइन्टी नाइन का, कोई सेवन थाउजेंड नाइन्टी नाइन का सेल कर रहा है। जो सेलर से मैंने परचेस किया उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। जब मैंने परचेस किया ऑफर भी चालू था, तो हो सके आपको भी कम प्राइस में मिल जाए। आप एक बार डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना, प्राइस अप एंड डाउन भी होते रहता है। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा रहेगा। ये वीडियो अच्छा लगा है जाते थे वीडियो को लाइक कर दीजिए। इससे और भी इंटरेस्टिंग वीडियो चाहिए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो thank you so much for watching this video.